और अब बात उन संगीतकारों, गायकों और रंगकर्मियों की जिन्होंने अपनी कला से समाज को रोशन किया है, नई दिशा दी है। यूं तो ये कलाकार किसी सम्मान के मोहताज नहीं, लेकिन सालों की इनकी तपस्या और कोशिशों को नई पहचान मिलना बेहद जरूरी है, ताकि समाज इनसे प्रेरणा ले, इनकी दिखाई राह पर चलकर बाकी कलाकार भी चमके और निखरें। यही वजह है कि इन लोक गायकों और कलाकारों को पद्म पुरस्कारों से नवाजा जा रहा है।
जब ये लिखते हैं तो कागज पर उकेरे शब्द साकार हो उठते हैं। जब ये तान छेड़ते हैं, सुर लगाते हैं तो संगीत को नया विस्तार मिलता है, नया आयाम मिलता है। इसीलिए तो ये तमाम शख्सियत आज पद्म पुरस्कारों के अधिकारी हैं। छत्तीसगढ़ से 3 कलाकारों को पद्मश्री के लिए चुना गया है। इन्हीं में से एक हैं लोक गायिका ऊषा बारले। भिलाई की रहने वाली ऊषा बारले 7 साल की उम्र से पंडवानी गाती आ रही हैं।
पर बिना बजावा हरि गुण गावे नरा। आजा बंसी बजैया ला बंदोगा मोर भाई, आओ धेनु चरैया ला बंदोगा मोर भाई, आओ धेनु चरैया ला बंदोगा मोर भाई।
कपालिक शैली के पंडवानी गायन में ऊषा बारले अंतर्राष्ट्रीय पहचान रखती हैं। ये अब तक 12 से ज्यादा देशों में पंडवानी गायकी की प्रस्तुति दे चुकी हैं। ऊषा बारले का योगदान महज गायकी तक सीमित नहीं है, इस विधा के विस्तार को भी ये बड़ी शिद्दत से अंजाम दे रही हैं। इसी के तहत भिलाई में इनका संस्थान कलाकारों को निशुल्क पंडवानी प्रशिक्षण देता है। पद्म विभूषण डॉक्टर तीजन बाई से प्रशिक्षण ले चुकी ऊषा आखिरी सांस तक इस कला को जीना चाहती हैं, इसे इसके संपूर्ण उत्कर्ष तक पहुंचाना चाहती हैं।
बोलिए श्री वृंदावन बिहारी लाल की जय। गणपति चरण मनाई के और व्यास देव धरी ध्यान। गदा पर भाषा रचत और सबल सिंह चौहान।
RRR के म्यूजिक कंपोजर MM कीरावानी भी पद्म पुरस्कारों से सम्मानित किए जाएंगे। इनके रचे गीत नाटू नाटू की कामयाबी पर पूरा देश झूम रहा है।
Golden globe में सफलता का परचम लहराने के बाद अब नाटू नाटू ऑस्कर की कसौटी से भी गुजरेगा। पद्म पुरस्कार पाने पर MM कीरावानी कहते हैं कि ये महज उनका सम्मान नहीं है, ये उनके माता पिता और गुरु का भी सम्मान है।
By God's grace and the blessings of all my gurus, my parents and mentors, this achievement is not mine alone. It's an achievement of all my mentors.
Gadchiroli के मशहूर नाट्यकर्मी डॉक्टर परशुराम खुणे को भी पद्मश्री पुरस्कार से नवाजा जा रहा है। पिछले 50 साल से डॉक्टर परशुराम रंगमंच पर अपने अभिनय का कौशल दिखा रहे हैं।
बायका, त्या बायकांच्या मी गुलाम, त्या मात्र बेलगाम, यांच्या हातमध्ये नवऱ्याचा लगाम. धिक्कार धिक्कार असो या बायकांना. अरे अरे.
नक्सलवाद से प्रभावित गढ़चिरौली में डॉक्टर परशुराम खुणे युवाओं में नशाबंदी और अंधविश्वास दूर करने के लिए काम करते रहे हैं। अब तक डॉक्टर खुणे 5000 नाटकों में 800 अलग अलग भूमिका निभा चुकी हैं।
कधी करशील लग्न माझे?
मुझे बहुत खुशी हो रही है कि झारीपट्टी के इतने गढ़चिरौली जिले में रहकर भी इतना बड़ा पुरस्कार मिलना ये मेरे लिए बहुत अभिमानास्पद है, अभिमान लगा मुझे। और मेरी तमाम जितने करीबी मेरे गुरुजन हैं, जहाँ मैं पढ़ा जोहरगांव भारत विद्यालय में प्राथमिक शिक्षण, वहाँ नाट्य तपस्वी बालाजी पाटिल बोरकर, इनकी तरफ से मुझे बचपन से जो संस्कार हुए नाटक की, वो मेरे लिए बहुत प्रेरणादायक रहे।
वडोदरा के मशहूर लेखक और गायक हेमंत चौहान को भी पद्मश्री से नवाजा जा रहा है। गुजरात में इनकी लोकप्रियता का आलम यह है कि यहाँ हर घर और मंदिर में इनके गाए भजन गूंजते हैं। इन कलाकारों ने अपनी कला से समाज को रोशन किया है, एक नई दिशा दिखाई है। उम्मीद यही है कि इनकी कामयाबी उभरते कलाकारों को नई ऊर्जा देगी, उन्नति की नई राह दिखाएगी। दुर्ग से रघुनंदन पांडा और गढ़चिरौली से वेंकटेश दुदमवार के साथ bureau report, good news today.